नमस्कार, स्वागत है आप सभी का। समीक्षा अधिकारी सहायक समीक्षा अधिकारी परीक्षा 2023 आज 11 फरवरी 2024 को संपन्न हो चुकी है और आज के इस वीडियो में हम लोग देखने जा रहे हैं सामान्य हिंदी का संपूर्ण हल प्रश्न पत्र। तो जिन लोगों ने पेपर दिया है या नहीं भी दिया है उनको ये देखना चाहिए, जिससे वो भविष्य में इसकी तैयारी कर सकते हैं। जिन्होंने दिया है वो एक उत्तर कुंजी मानकर, एक जो है आंसर की मानकर जो है इसको सॉल्व कर सकते हैं। और जो जनरल हिंदी या सामान्य हिंदी के लिए हम लोग कई महीनों से पढ़ाई कर रहे थे और एक नारा लेके चल रहे थे पचपन प्लस, तो जो लोग इस चैनल को लगातार फॉलो कर रहे थे, मुझे फॉलो कर रहे थे हिंदी के मामले में, और हमारी बुक, हमारी ये बुक जो है जिसने भी पढ़ी है वो जानते हैं कि सत्तावन अट्ठावन क्वेश्चन इसमें से आए हैं। और ये लगातार चौथी बार ऐसा हो रहा है कि हमारी बुक जो है पचपन के पार, यानी हमारी बुक का जो कंटेंट है उसको पढ़ के आप पचपन के पार आराम से हल कर ले गए। और पिछले भी तीन एग्जाम्स में ऐसा हो चुका है। तो एक बार जो है हमारी किताब की उपयोगिता फिर सिद्ध हुई है। कुछ गड़बड़ियों की सूचनाएं और शिकायतें चारों तरफ से मिल रही हैं, उसके लिए हम अलग वीडियो में बात करेंगे। अभी हम हम जो है सामान्य हिंदी का हल देखने जा रहे हैं और उन सब के लिए जो है एक अलग से वीडियो पे हम बात करेंगे, क्योंकि हमारे लिए विद्यार्थी से बढ़कर जो है कोई चिंता का विषय नहीं है। अगर आप किसी चीज़ के लिए चिंतित हैं तो हम आपके साथ हैं, बस मैं इतना आपसे कहना चाहता हूं। इसलिए जो है पहले आप इस सॉल्व को देखिए, इसके बाद आपको जीएस का भी सॉल्व जो है चैनल पर मिलने जा रहा है। तो चलिए शुरुआत करते हैं। जो लोग भी समीक्षा अधिकारी मेंस की तैयारी करना चाहते हैं, आप देख सकते हैं हमारे यहाँ जो है दो बैच में सेलेक्टेड लोगों की लिस्ट जो है, जो लगभग 50 प्लस सिलेक्शन अब तक हो चुका है हमारे संस्थान से। तो अगर आप RO/ARO मेंस का कोर्स ज्वाइन करना चाहते हैं तो आप हमारे इस नंबर पर RO/ARO मेंस लिखकर व्हाट्सएप कर दीजिए, आपको सारी डिटेल भेज दी जाएगी। क्योंकि हम जो है एक हफ्ते बाद RO/ARO मेंस की विधिवत तैयारी जो है फिर शुरू करने जा रहे हैं। और इसमें जो मेंस में हमारे साथ आएगा, निश्चित रूप से अगर वो प्री क्वालिफाइड हो जाता है और मेंस में हमारे साथ रहता है तो उसकी बहुत ज़्यादा संभावनाएं जो है इस परीक्षा को फाइनली उत्तीर्ण करने की हो जाएंगी। तो बिल्कुल निश्चिंत होके आप हम हमको ज्वाइन कर सकते हैं। तो चलिए शुरुआत करते हैं। ये मेरे पास जो है सेट बी जीरो टू है प्रश्न पत्र का, जिसको मैंने टाइप करवा लिया है, इसलिए अगर कहीं पर थोड़ी सी भी मिस्टेक हो टाइपिंग की, टाइपिंग एरर हो, तो उसके लिए मुझे पहले से क्षमा कीजिएगा। पहला प्रश्न देखते हैं। विशेषण के द्वारा जिस संज्ञा की व्याप्ति निर्धारित होती है या मर्यादित होती है, दोनों भी आप कह सकते हैं, तो उसको हम क्या कहते हैं? तो विशेषण के द्वारा जिस संज्ञा शब्द की व्याप्ति निर्धारित होती है, ये जो है विशेष और विशेषण की परिभाषा में ही आता है। इसको उल्टा करके पूछ लिया गया है, लेकिन बिल्कुल सही उत्तर इसका जो है विशेष हो जाएगा। ये सब जो है बुक में दिया हुआ है। मैं बुक में तो सारे ही क्वेश्चन है, मैं मैंने पिछली बार जब सवाल बनाया था तो सारे का जो है पेज नंबर भी उल्लेख किया था। आज मैं ऐसा नहीं कर रहा हूँ, जिन लोगों के पास बुक है वो उसको देख सकते हैं। द्रौपदी का पर्यायवाची इसमें से नहीं है। याज्ञसेनी, सैरंध्री, कृष्णा ये तीनों ही द्रौपदी के पर्यायवाची हैं। पांचाल की जगह ये पांचाली होता तो सही होता। पांचाल नरेश की पुत्री के नाम से ही उनका नाम पांचाली पड़ा था, या पांचाल राज की होने के कारण, लेकिन पांचाल जो है उनका पर्यायवाची शब्द नहीं है। हमारी बुक में जो है एक सौ सत्तासी नंबर पर ये आपको जो है मिल जाएगा। उच्छिष्ट, उच्छिष्ट का मतलब होता है जूठा भोजन, तो इसका विपरीत जो है शब्द क्या हो जाएगा? अनुच्छिष्ट। डी ऑप्शन जो है यहाँ पर करेक्ट है। इसके बाद समास का विलोम शब्द क्या होगा? समास का विलोम होगा व्यास। बहुत से लोग जल्दबाजी में संधि लगा देते हैं, जबकि समास और संधि क्या है, आपस में समानार्थी शब्द है। इसको समझते चलिए जो है, क्योंकि मैं हमेशा ये कहता हूं कि जल्दबाजी नहीं करनी चाहिए। युद्ध लड़ने की उत्सुकता या जिसके अंदर उत्स लड़ने की हमेशा तत्परता होती है, जो युद्ध लड़ने के लिए हमेशा तैयार रहता है, तो ऐसा व्यक्ति जो है क्या कहलाता है? इस उत्सुकता को जो है, इस भाव को युयुत्सा कहते हैं। और जो अगर इसका संज्ञा शब्द हमको देखना हो, मतलब विशेषण, जो लड़ने को तैयार रहता है वो युयुत्सु कहलाता है। अगला, आपको चाहिए था कि आप रोगी को देख आए। अब ये जो है इस अशुद्ध वाक्य का शुद्ध रूप पूछा गया है, तो अगर हम चारों विकल्पों को देखेंगे तो इसमें सबसे सही विकल्प क्या है? आपको चाहिए था कि आप रोगनी रोगी को देखने जाएं, ये सही है। रोगी को देख आते, रोगनी को देखने गए थे, रोकनी को देखने जाएंगे, ये सभी कालवाच्य और इनके कारण जो है अशुद्ध हैं। सबसे जो है उपयुक्त उत्तर जो है वो ए के रूप में दिया जाता है। घोटक किसका पर्यायवाची होता है? घोटक घोड़े का होता है, तो अश्व उसका पहला ऑप्शन आपके सामने ही है और बाकी सभी जो है इससे संबंधित नहीं है। अगला प्रश्न देखेंगे, नीचे दिए विकल्पों में से तत्सम शब्द चुनना है। अब यहाँ पर थोड़ा सा ये क्वेश्चन बहुत ही ट्रिकी पूछा था, तो पहले तो इसका सही उत्तर जान लीजिए। इसमें से जो सब सही उत्तर है वो है सकल। सकल एक तत्सम शब्द है और ऐसे भी सकल लिखा होता तब भी जो है तत्सम शब्द होता। मयंक, एक दो जगह किताबों में आपको मयंक जो है तत्सम के रूप में मिल सकता है, एक दो शब्द को उसमें, लेकिन फिर भी मयंक जो है अगर देखेंगे तो ये क्या है, एक तद्भव शब्द है और ये चंद्रमा का या चंद्र का पर्यायवाची होता है। मयंक का अगर हम तत्सम शब्द देखेंगे तो क्या हो जाएगा? मृगांक हो जाएगा। गयंद ये हाथी का या इंद्र का हाथी, उसका जो है तद्भव शब्द है। और गयंद्र का अगर हम जो है तत्सम शब्द देखेंगे तो गजेंद्र हो जाएगा। और एक शब्द इसका जो है और भी मिलता है कहीं कहीं, लेकिन जो है फिर इसका सगुन की बारी आती है तो सगुन भी एक तत्सम शब्द है और इसका जो है तत्सम क्या हो जाएगा? शकुन हो जाएगा। कहते हैं ना शकुन अपसगुन विचारना, तो ये वही वाला शकुन है। तो इस तरह से सकल शब्द जो है इनमें से तत्सम है, बाकी जो है सभी शब्द क्या है इसमें जो है दिए गए वो तद्भव है। नेक्स्ट है मक्षिका। मक्षिका आप लोग जानते हैं, तो मक्षिका जो है मक्खी का तद्भव रूप, तत्सम रूप होता है, इसका तद्भव जो है मक्खी होता है, इसमें कोई भी जो है संदेह की स्थिति नहीं है। अगला प्रश्न देखते हैं। दसवें में संस्कृत और प्राकृत से विकृत होकर हिंदी में आने वाले शब्द तद्भव कहलाते हैं। बिल्कुल ठीक है, क्योंकि आपने अगर भाषा विज्ञान पढ़ा होगा थोड़ा बहुत जो है, तो ज्यादातर तो परिभाषा ये लिखी होती कि संस्कृत से जो है जो आ गए वो तद्भव कहलाते हैं हिंदी में शब्द जो है बिगड़कर। लेकिन बिगड़ने की भी एक प्रक्रिया है, उसमें विकृति की भी प्रक्रिया है। संस्कृत से जो है प्राकृत, फिर जो है अपभ्रंश, और उससे होते हुए मतलब उसका पूरा एक विस्तार है कि किसके बाद क्या बना। तो संस्कृत और प्राकृत, संस्कृत के बाद ही प्राकृत का जन्म होता है, प्राकृत से जो है तद्भव आता है, जो हिंदी में आता है उसको तद्भव कहते हैं। फिर दूसरा पूछा गया तद्भव शब्द संस्कृत से उत्पन्न होते हैं, बिल्कुल सही है, जो ऊपर बात लिखी है लगभग वही बात है, इसको सीधा सीधा लिखा है कि संस्कृत से तद्भव शब्द उत्पन्न होते हैं, बनते हैं, ये भी ठीक है। तो इसमें क्या है, इसमें जो है ए और बी दोनों ही बिल्कुल सही है। अगला, अप्रत्याशित शब्द के लिए कौन सा वाक्य उपयुक्त है? तो अप्रत्याशित यानी प्रत्याशा के विरुद्ध, जिसकी प्रत्याशा ना की गई हो, जिसकी आशा ना की गई हो, सी ऑप्शन हमारा यहाँ पर सही होगा। अब जिसकी संभावना है वो क्या है, संभावित या संभाव्य हो गया। जिस जिसकी आशा की गई हो वो क्या हो जाएगा, प्रत्याशित हो जाएगा, इसी का उल्टा हो जाएगा अप्रत्याशित। जो अवश्य होने वाला हो अवश्यंभावी, ये सभी शब्द आपने पढ़े होंगे। स्वेद, स्वेद का मतलब होता है पसीना, स्वेद से उत्पन्न होने वाला, तो उसके लिए एक शब्द क्या है, स्वेदज। जहां भी जा लगता है उसका मतलब होता है जन्म लेना या उत्पन्न होना, तो स्वेद या पसीने से उत्पन्न होने वाला क्या हो गया, स्वेदज हो गया। अगला शब्द जो है शुद्ध वर्तनी वाला शब्द, अगर आप लोग हमारी किताब पढ़ते हैं तो सबका अच्छा ही हुआ होगा, इसमें से बिल्कुल सही है। क्या आप ऑप्शन सही है, अच्छा होड़ी, बी ऑप्शन हमारा बिल्कुल ठीक है। अब अगला प्रश्न देखते हैं, चौदहवां प्रश्न जो है, अघी मतलब क्या होता है, पापी, और उसका विलोम हो जाएगा अनघ यानी पवित्र या जो पापी नहीं हो।
ईसत का मतलब होता है थोड़ा या कम, अलम का मतलब होता है पर्याप्त, तो ये दोनों जोड़े सही हो गए। आधा का, आधा मतलब नीचे, ऊपर का मतलब ऊपर, ये भी ठीक हो गया। अधिकतम का जो है विलोम क्या होना चाहिए? अधिकतम का विलोम जो है न्यूनतम होना चाहिए। और अत्यल्प का विलोम क्या हो जाना चाहिए? अत्यधिक होना चाहिए। अगर हमारी बुक में आपने देखा होगा तो आप ये प्रश्न नहीं गलत करके आए होंगे, बाकी बहुत सारे जो है लोगों ने ये जो है गलत किया है। नेक्स्ट है मसृण। मसृण का जो है, मसृण मतलब अगर सामान्य रूप से जाने तो चिकना या मुलायम इसका अर्थ होता है। अब मसृण का जो है बिल्कुल जो सटीक वाला विलोम है वो रुक्ष है। इसका मतलब जो है खुरदुरा होता है, यानी जिसकी सदा सत, सतह जो है खुरदुरी हो। और स्निग्ध मतलब भी चिकना होता है या मुलायम होता है, ठीक है। तो ये मसृण और स्निग्ध ये आपस में क्या है? समानार्थी है। तो हमारा उत्तर क्या आ गया? रुक्ष। ये सभी किताब में दिए हुए हैं और पेज नंबर भी मैं मेंशन कर सकता हूं, लेकिन मैं आप लोग का ज्यादा समय नहीं लेना चाहता हूं आज जो है। निम्नलिखित में से एक शुद्ध वाक्य है, तो इसमें से शुद्ध वाक्य आप पहले अशुद्धियां छांट लीजिए, शुद्ध आपको अपने आप ही मिल जाएगा। वे ग्राम जनता को जगाने के लिए प्रयास, प्रयासरत हैं। ग्राम की जगह यहाँ क्या होना चाहिए था? ग्रामीण होना चाहिए था, तभी सही होता है। व्यवसाय के लिए मुझे आपकी सहायता उपेक्षित की जगह यहाँ क्या होना चाहिए था? अपेक्षित होना चाहिए था, तभी ठीक होता। कुछ लोग मिष्टान्न के प्रिय होते हैं, तो मिष्ठान के प्रिय नहीं होते, मिष्ठान के प्रेमी होते हैं, जिनको मिठाई पसंद होती है। या कुछ लोगों को मिष्ठान अति प्रिय होता है या प्रिय होता है, इस तरह से लिखा होता तो सही होता है। तो ये तीनों ही गलत हैं। सही क्या है? महारानी लक्ष्मीबाई महाराज गंगाधर राव की महिषी थी। महिषी का जो है मतलब क्या होता है? सामान्य अर्थ रानी होता है, और अगर विशिष्ट अर्थों में जाएं तो राजा के साथ अभिषेक की गई रानी, जिसका जो है अभिषेक राजा के साथ हुआ हो रा, रानी के तौर पर, उसको महिषी कहते हैं। और एक महिषी का अर्थ जो है भैंसा भी होता है, जो आप लोग जानते हैं। नेक्स्ट है, निम्नलिखित में से कौन सा तत्सम तद्भव युग्म त्रुटिपूर्ण है? इसमें से तत्सम और तद्भव के युग्म है कौन सा त्रुटिपूर्ण है, ये आपको बताना है। तो इसमें जो है सबसे पहले एक एक करके देखिए, जगत जाल जंजाल बिल्कुल ठीक है, फिर पिप्पल पीपल ये भी ठीक है, करकट केकड़ा ये भी ठीक है, इसमें कोई गलती नहीं। फूल का जो है फुड़िया नहीं होता, फूल का क्या होता है? फूल या पुष्प होता है। तो बी हमारा यहाँ पर जो है वो युग्म त्रुटिपूर्ण है, यहाँ पर फूल होता तो ये सही होता। किताब में शुरुआत में ही आठवें नंबर पेज पे स्पष्ट रूप से आपको मिल जाएगा। नारियल का तत्सम शब्द क्या होगा? पहले भी पूछा जा चुका है विगत वर्षों में, नारिकेल होगा, इसमें कोई भी डाउट वाली बात नहीं है। निम्नलिखित शब्दों में शुद्ध शब्द है। अब देखिए यहाँ पर थोड़ा सा जो है अगर देखा जाए तो दो ऑप्शन जो है नजदीकी हैं, लेकिन जो सर्वथा शुद्ध है वो ये है। हमने अपनी किताब में भी इसको मेंशन किया है और वहां पर जो है स्टार बनाकर इसीलिए लिखा है कि किसके अनुसार क्या सही है। तो जो है जो विशुद्ध मतलब सबसे शुद्धतम शब्द है वो महात्म्य है, जो संधि के हिसाब से होना चाहिए। लेकिन एक प्रामाणिक किताब और है जिसमें गलती से ही लिखा होगा, लेकिन ये लिखा हुआ है महात्म्य, ठीक है। तो फिलहाल जो है जो सबसे उपयुक्त उत्तर है वो डी ऑप्शन होगा, इसमें कोई भी डाउट नहीं है। अगला, निम्नलिखित में से कौन सा युग्म विपरीतार्थक यानी विलोम नहीं है? कठिन का सरल होगा, कर्कश वाणी की मधुर वाणी, इससे तरल का ठोस होगा। कोमल और मृदुल ये क्या है, आपस में समान शब्द हैं। कोमल मतलब जो कोमल हो उसी वो, और मृदु का मतलब भी कोमल ही होता है, तो कोमल और मृदु जो है आपस में समानार्थी हैं, इसलिए यही वाला जो है युग्म क्या है, गड़बड़ है। कोमल का कठोर होता तो जो है बिल्कुल सही होता है ये जो है, ठीक है। अगला जो सूर्य सुता यानी सूर्य की पुत्री, तो सूर्य की पुत्री किसको कहा जाता है, यमुना जी को कहा जाता है। कई बार मैंने पढ़ाया भी है, किताब में भी दिया हुआ है, सूर्यजा, सूर्य सुता, सूर्य से जन्म लेने वाली या सूर्य की पुत्री, तो ये सब जो है यमुना जी के पर्यायवाची हैं, इसमें कोई संदेह नहीं है। फिर अगला प्रश्न आ गया संदेह वाला ही, संदेह का विशेषण पेज नंबर हमारे देखिएगा 59 पर बिल्कुल स्पष्ट रूप से हमने लिखा है संदिग्ध, किताब वाले पेज में संदिग्ध लिखा हुआ, बाकी सभी जो है ए, सही नहीं है। फिर प्रत्यक्ष, प्रत्यक्ष का मतलब जो सामने हो, तो सम्मुख तो जो है उसका क्या हो गया, समानार्थी हो गया हो। प्रतिमुख जो है जो सामने ना हो, लेकिन जो इसका सटीक विलोम है वो क्या है, परोक्ष। प्रत्यक्ष का परोक्ष होगा और सम्मुख का जो है विमुख या प्रतिमुख होगा जो है। नेक्स्ट है, अब यहाँ पर जो है शब्द और पर्याय की जो है दो सूचियां दी हैं, तो इसमें से आपको चुनना है। इंद्र का पुरंदर बिल्कुल ठीक है, इंद्र का पुरंदर होता है। आंख का लोचन होता है, आंख नयन लोचन आप लोग पढ़ते ही हैं। खर का गर्दभ या गधा होता है। गंगा का जो है पर्यायवाची मृगांक नहीं होता, अभी पीछे भी चर्चा हुई थी, मृगांक जो है चंद्रमा का पर्यायवाची है और गंगा जी के पर्यायवाची आपने बहुत सारे पढ़े हैं। नेक्स्ट देखते हैं, निम्नलिखित में से तत्सम तद्भव का कौन सा युग्म त्रुटिपूर्ण है? गंभीर का गहरा ठीक है, पुराण का पुराना ठीक है, वचन का बैन सही है, कपाट का कपड़ा नहीं होता है। कपाट और कपड़ा ये आपस में तत्सम तद्भव नहीं है। कपाट का क्या हो जाएगा, तद्भव किवाड़ हो जाएगा, और कपड़ा का जो है क्या हो जाएगा, करपट हो जाएगा। नेक्स्ट है परित्यक्ता, वो स्त्री जिसको उसके पति ने छोड़ दिया हो, जो पति के द्वारा जो है परित्यक्त कर दी गई हो, तो डी ऑप्शन बिल्कुल ठीक है, किताब में हमने बहुत स्पष्ट तौर पर इसको दिया है। भीतर का तत्सम, भीतर का जो तत्सम शब्द होता है वो अभ्यंतर या आभ्यंतर होता है, ठीक है। तो ये आपका जो है बिल्कुल सही, इसका जो है विलोम क्या हो जाएगा, डी ऑप्शन इसका बिल्कुल सही हो जाएगा। चार नंबर पेज पे बिल्कुल शुरुआत में ही ये दिया हुआ है हमारी बुक में। अशुद्ध विलोम शब्दों का चयन कीजिए। अशुद्ध विलोम शब्द इसमें से हमको देखने हैं। तो कर्कश का मधुर पीछे भी आया था, इसीलिए मैं कहता हूँ पहले पूरा पेपर पढ़िए जो है, क्योंकि बहुत सारे क्वेश्चन जो है दूसरे से मैच कर जाते हैं। कर्कश का मधुर ठीक है, ऐश्वर्य का अनैश्वर्य ठीक है, रिजु का वक्र सही है। रिजु मतलब सीधी रेखा, वक्र मतलब टेढ़ी मेढ़ी रेखा। ऐहिक मतलब सांसारिक और लौकिक मतलब सांसारिक, यानी ऐहिक लौकिक दोनों, लौकिक दोनों ही सांसारिक, यानी ये दोनों आपस में समानार्थी शब्द हैं, ये विलोम शब्द नहीं है। तो इस तरह से जो है हमारा उत्तर हमको मिल गया जो है। अब लौकिक का क्या होता है, पारलौकिक हो जाता, तो जो है सही, ऐहिक का भी पारलौकिक ठीक होता है। रात्रि का पर्यायवाची शब्द इसमें से बताना है, तो रात्रि का पर्यायवाची सरवरी होता है, जिसको हम कहते हैं आधी रात का समय, सरवरी। बाकी चपला, क्षण प्रभा और सौदामिनी, ये सभी किसके पर्यायवाची हैं? ये सभी बिजली या विद्युत के पर्यायवाची शब्द हैं। नेक्स्ट हम देखते हैं, प्रतिबिंबित में विशेष्य होगा। प्रतिबिंबित में विशेष क्या होगा? ये, ये क्वेश्चन बिल्कुल आपको हमारे हूबहू जो है बुक में मिल जाएगा, छप्पन नंबर पेज पे जो है देखिएगा। तो प्रतिबिंबित का, प्रतिबिंबित इसका सही उत्तर होगा, प्रतिबिंबित का प्रतिबिंब बिल्कुल सही उत्तर होगा, बी ऑप्शन हमारा यहाँ पर सही होगा, प्रतिबिंब से ही प्रतिबिंबित बना हुआ है। नेक्स्ट है, निम्नांकित वाक्यों में से एक वाक्य अशुद्ध है, उसे पहचानिए। अब इसमें से कौन सा अशुद्ध है? तो मैंने सबसे पहले आप लोगों को एक ट्रिक बताई है, बार बार बताई है कि सबसे पहले आप देखिए कि कोई वर्तनी त्रुटि आपको मिल जाए तो वही गलत है। उपरोक्त शब्द अपने आप में गलत है, सैकड़ों बार मैंने बताया है, सत्रह नंबर पेज पर हमारे दिया भी है। उपरोक्त का जो है उपर्युक्त जो है सही शब्द होता है। तो बाकी आप चाहे पढ़िए चाहे ना पढ़िए, यहीं से आप मान लीजिए कि ये अशुद्ध है। बाकी ठीक वैसे भी है, सब्जी महंगी है, गीता ने पत्र लिखा, मोहन पौधे सींच रहा है, इसमें कोई अशुद्धि भी नहीं है। नेक्स्ट है, वह खंभा गिर जाएगा, ठीक ऐसा ही जो है उदाहरण, उसमें खंभे की जगह कुछ और है हमारी बुक में आपको मिल जाएगा जो है। तो ये उनतालीस नंबर पे नहीं, तो ये निश्चयवाचक सार्वनामिक विशेषण है और ये यहाँ पर ये गुणवाचक यहाँ पर पीछे गलती से टाइप हो गया, निश्चयवाचक सार्वनामिक विशेषण है, क्योंकि वह के बारे में बताया जा रहा है कि वह खंबा गिर जाएगा, यानी वह अवश्य गिर जाएगा, तो ये सार्वनामिक विशेषण है लेकिन निश्चयवाचक है। नेक्स्ट हम देख लेते हैं, दृश्य मनोरम था। अब यहाँ पर मनोरम पूछा गया है, तो मनोरम क्या है? एक विशेषण तो है ही है, लेकिन वो क्या है, वो विशेषता बता रहा है।
दृश्य की, और दृश्य कैसा है? मनोरम है। तो ये क्या है? उसका एक गुण है। अब भाववाचक विशेषण इसमें का ऑप्शन दिया है कंफ्यूज करने के लिए, लेकिन भाववाचक जैसा विशेषण मैंने तो अभी तक नहीं पढ़ा है। मैं इसको एक बार और कंफर्म करूंगा, क्योंकि वास्तव में मनोरम तो एक भाव है, लेकिन भाववाचक विशेषण नहीं होता। जो भाव वगैरह होते हैं वो गुणवाचक में ही कवर होते हैं। तो फिलहाल मेरे हिसाब से अभी इसका गुणवाचक विशेषण उत्तर बिल्कुल ठीक है। नेक्स्ट देखेंगे, वर्तनी के अनुसार शुद्ध शब्द का चयन कीजिए। यहाँ पर देखिए आकार गलत लिखा है, कैसे क्या होना चाहिए? आकार होना चाहिए। कुआं गलत लिखा है, अतिथि गलत लिखा है, तो शुद्ध शब्द क्या है इसमें? वधु। वधु जो है एक तत्सम शब्द भी है और बिल्कुल सही भी शब्द है यहाँ पर। नेक्स्ट है, बरसात बिल्कुल ना होने को अभिव्यक्त करना, यानी बिल्कुल भी वर्षा ना होना, तो इसके लिए एक शब्द क्या है? इसके लिए एक शब्द है अनावृष्टि। जब बिल्कुल भी वर्षा नहीं होती है तो उसको अनावृष्टि होती है। थोड़ी वर्षा होती है तो अल्पवृष्टि कहते हैं। अकाल आप जानते ही हैं, जब सूखा पड़ जाता है तो वो अकाल कहलाता है। तो नेक्स्ट देखते हैं, जो युद्ध में स्थिर रहता है उसके लिए एक शब्द क्या है? युधिष्ठिर। इसमें कोई डाउट नहीं है। कंफ्यूज करने के लिए आपको ये भी दिया गया है, लेकिन जो है वर्तनी आपको पता है युधिष्ठिर की, तो ये सही है आपको। नेक्स्ट है, इन वाक्यों को ध्यानपूर्वक पढ़ना है और इसमें से कौन-कौन से वाक्य शुद्ध हैं, नीचे जो कूट दिया है उससे हमको इसका सुमेलन कर लेना है। तो इसमें सबसे पहले आप देखिए जो है, संजीव ने मिठाई और पापड़ खाए, बिल्कुल ठीक है, कोई गलती नहीं है। श्याम ने बैल और घोड़ा मोल लिए, यानी खरीद लिए, भी ठीक है। सीतांशु ने दूध और रोटी खिलाई। अब आप देख रहे हैं दूध का यहाँ पर प्रयोग हुआ, दूध पिला पिया जाता है, रोटी खाई जाती है, तो इसमें दोनों अलग अलग क्रियाएं होनी चाहिए, जो ऐसा यहाँ पर नहीं है। तुमने रुपए दिया, दिए की जगह क्या होना चाहिए? तुमने रुपए दिए, क्योंकि ये क्या है? बहुवचन है। तो इस तरह से अगर हम देखेंगे तो एक और सी, ए और सी वाक्य शुद्ध है, यानी बी ऑप्शन यहाँ पर हमारा करेक्ट होगा। जंगम का जो है क्या हो जाएगा विलोम? बिल्कुल सटीक वाला स्थावर होता है। बहुत पढ़ा है हम लोगों ने जो है कई बार जो इसके बारे में। नित्य दीन दुखियों को भोजन देने की व्यवस्था, एक ऐसा जगह जहां पर लगातार भंडारा चलता रहता है, जहां पर गरीबों को जो है भोजन की व्यवस्था होती है, उसको सदावर्त कहते हैं। ये भी सब जो है बुक में आपको दिया हुआ है, कई बार मैंने पढ़ाया भी है। नेक्स्ट है विशेषण और विशेष का आपको सुमेलन करके इसका जोड़ा बनाना है। तो ऐतिहासिक घटना हो गई, विदुषी महिलाएं हो गई, रोचक पुस्तक हो गई, महती कथा हो गई। महती मतलब महान, कोई महान कथा किसी चीज के बारे में, तो महती कथा जो है। तो इस सुमेलन के अनुसार क्या ऑप्शन हो जाएगा हमारा? डी ऑप्शन ठीक हो जाएगा। विद्युत का पर्यायवाची शब्द इसमें से क्या है? दामिनी है। अभी देखिए पीछे भी आपको दामिनी मिला था, तो वहीं से जो है अगर आप देख लेते, सरवरी मतलब रात होता है, रमणी मतलब युवती होता है, तनया मतलब पुत्री होता है। औरस का विलोम क्या होता है? औरस का विलोम ऐसे जारज होता है, लेकिन यहाँ पर जारज नहीं है, तो उसका जो वैकल्पिक शब्द होता है दत्तक।
ये जो है यहाँ पर बिल्कुल ठीक होगा। किताब में हमारे जो है जारज और दत्तक ऑब्लिक करके दिया भी हुआ है पेज नंबर अड़सठ पे। नेक्स्ट है, कामदेव का इसमें से पर्यायवाची कौन सा होगा? तो कामदेव का पर्यायवाची पहले के देख लीजिए, भूतेश भगवान शिव हैं, भूतों के ईश्वर, जनार्दन भगवान विष्णु हैं, पुरंदर कौन है, इंद्र देवता हैं, और पुष्प धनवा कौन हो गए, कामदेव हो गए। तैतालीस का आपका सी है हो गया। व्याकरण का ज्ञान रखने वाला जो है व्यक्ति व्याकरण कहलाता है, यानी व्याकरण का ज्ञाता। और व्याकरणज्ञ जो शब्द दिया है ये कंफ्यूज करने के लिए दिया गया है। अगर आपसे ये पूछा जाता है व्याकरण का ज्ञाता तो आप जो है व्याकरणज्ञ लगा सकते हैं, लेकिन सर जो व्याकरण का विशेषज्ञ होता है उसको व्याकरण ही कहते हैं, ये बिल्कुल ठीक है। अगला है मूक मतलब चुप रहने वाला, वाचाल बहुत अधिक बोलने वाला, तो इसमें तो कुछ सोचना ही नहीं, मूक का वाचाल हो गया। फिर जो है तद्भव और तत्सम शब्दों का जोड़ा मिला देना है। पत्थर का प्रत्सर हो गया, भौजाई का भ्रातृजाया होगा, सुहाग का सौभाग्य हो गया, धुआं का धूम हो गया। सब किताब में हमारी आपको मिल जाएगा बहुत आसानी से। और अभी हम लोग एक पीडीएफ जारी करेंगे, उसमें बाकायदा स्क्रीनशॉट जो है बुक का जहां जहां से पूछा गया है, जिससे आप लोग को अगर देखना हो तो आप जो है देख सकते हैं। तो भाई इसका सुमेलन वाला आंसर क्या हो गया, डी ऑप्शन इसका सही हो गया है। नेक्स्ट है, जिसे कभी बुढ़ापा ना आए, जरावस्था आपने सुना होगा। जरावस्था का मतलब होता है कि बुढ़ापा, तो जो जो जर ना हो वो कौन है, अजर है। तो बुढ़ापा ना आए यानी अजर, डी ऑप्शन जो है इसका बिल्कुल सही हो जाएगा। बाकी जो है शब्दों के सब मतलब अलग होंगे। अही, अही जो है सांप या सर्प का पर्यायवाची होता है, और इसमें जो है कोई ऑप्शन इसमें उचित है नहीं। नेक्स्ट है आवृत्तिवाचक विशेषण। आवृत्ति जो है जो किसी की जो है बार बार आवृत्ति को, फ्रीक्वेंसी को बताता है, दुगुना, चौगुना, तिगुना, तो ये सब आवृत्तिवाचक हैं। सब कुछ जो है आवृत्तिवाचक विशेषण नहीं है। नेक्स्ट है विशेषण के संदर्भ में कौन सा अशुद्ध कथन है, कौन सा कथन गलत है। ये संज्ञा की विशेषता बताता है, ये तो उसकी परिभाषा ही है। ये सर्वनाम की परिभाषा बताता है, विशेषता बताता है, ये भी इसकी परिभाषा है। ये संज्ञा की व्याप्ति को मर्यादित करता है, शुरुआत में ही आप इस तरह का क्वेश्चन दे चुके, तो ये तीनों तो बिल्कुल ठीक है। ये संज्ञा के लिंगानुसार सदैव परिवर्तित होता है, ऐसा बिल्कुल भी नहीं है। अब हमने एक उदाहरण लिया, पढ़ाकू। पढ़ाकू क्या एक विशेषण शब्द है, तो वह लड़का पढ़ाकू है, वह लड़की पढ़ाकू है, दोनों के साथ जो है पढ़ाकू विशेषण चल गया। ठीक है, विकारी शब्द है।
बदल सकता है, लेकिन अनिवार्य रूप से यहाँ लिखा है ना सदैव परिवर्तित होता है, तो सदैव ये कभी परिवर्तित नहीं होता है। नेक्स्ट है, खूबसूरत और काला ईरानी घोड़ा मैदान में दौड़ रहा है। खूबसूरत इसमें क्या हो गया, विशेषण हो गया, काला जो है विशेषण हो गया, ईरान से ईरानी बन गया विशेषण हो गया, तो तीनों विशेषण हो गए। तीनों विशेषता किसकी बता रहे हैं, घोड़े की बता रहे हैं, तो तीन विशेषण एक विशेष, सी ऑप्शन बिल्कुल ठीक है। नेक्स्ट हमारा है क्वाथ। क्वाथ जो है काढ़ा। आप लोगों ने अगर जो है काढ़ा वगैरह कभी आयुर्वेदिक वाला खरीदा होगा तो उसकी जो है सीसी पे लिखा रहता है कि क्वाथ, तो उसी से आपको वैसे हमारी बुक में भी स्पष्ट रूप से है, तो क्वाथ का काढ़ा हो गया, बाकी विकल्प देखने की आवश्यकता है नहीं। प्रशंसा का पर्यायवाची श्लाघा हो जाएगा। बाकी जो है जैसे कुंभिल है, ये किसका है, चोर का है पर्यायवाची शब्द, और कृशानु जो है अग्नि का है। इसके अलावा तीसरा कौन सा हमारा बचा, अमर्स। अमर्स जो है क्रोध का पर्यायवाची शब्द है। तो ये सभी जो है अगर आप बुक, बुक हमारी आपने सीरियसली पढ़ी होती तो इसको हल करने में कोई भी दिक्कत नहीं थी। जिन लोगों ने पढ़ा है वो लोग जो है साठ में उनसठ कहो, साठ में साठ भी ले आए, कोई बड़ी बात नहीं है। हरितकी, हरितकी जो है हरण, हरण जो है एक जो है आयुर्वेदिक या उसको मसाला भी कह सकते हैं, तो हरितकी जो है उसी का तद्भव शब्द है, बाकी जो है और जो है गलत है। ये सभी जो है आपको बुक में स्पष्ट रूप से मिल भी जाएंगे। नेक्स्ट है बाएं हाथ से तीर चलाने वाला, तो ये जो है आप जानते हैं सव्यसाची कहा जाता है अर्जुन को, जो बाएं हाथ से काम करने वाला या तीर चलाने वाला, दो इसके लिए सव्यसाची होगा। अब एक शब्द यहाँ पर वामसर दिया है, वाम मतलब बाया, सर मतलब तीर, लेकिन जो है ये कंफ्यूज करने के लिए दिया है। हालांकि नया शब्द मेरे सामने भी आया है, मैं इस पर थोड़ा सा रिसर्च करूंगा। फिलहाल जो प्राइमरी रिसर्च मैंने की तो इसका जो है इससे कोई संबंध नहीं मिलता, तो जो सबसे उपयुक्त शब्द है वो सी ही है। नेक्स्ट है जो किसी कार्य के संपादन में मनोयोग पूर्वक लगा हुआ हो, पूरे चित्त से पूरे मन से अगर कोई किसी काम में लगा हुआ है उसको कहते हैं दत्त दत्त चित्त कहते हैं ना, विद्यार्थी को दत्त चित्त होना चाहिए, पूरे चित्त के साथ में पढ़ाई लिखाई करनी चाहिए। ये भी जो है किताब में आपको सीधा सीधा मिल जाएगा, मतलब इनडायरेक्ट नहीं डायरेक्ट मिल जाएगा। अवसाद का विलोम, अवसाद या विषाद का विलोम जो है क्या होता है, इसमें से उल्लास होता है। उल्लास मतलब प्रफुल्लता, खुशी, और अवसाद का मतलब जो है, और अवसाद मतलब जो है दुख होता है, फ्रस्ट्रेशन होता है, कहते हैं ना कि आप जो है डिप्रेशन में क्यों है, अवसाद उसी को कहते हैं। नेक्स्ट है विशेषण की विशेषता बताने वाले शब्द को कहते हैं। जो शब्द विशेषण की भी विशेषता बताए होती है उसकी परिभाषा ही हो गई प्रविशेषण की।
ए ऑप्शन यहाँ पर करेक्ट है, कोई डाउट ही नहीं है। निम्नलिखित में से अवनी का सही पर्यायवाची, तो अवनी का जो है, अवनी मतलब क्या होता है? धरती होता है, पृथ्वी होता है। अब यहाँ पर अचल मतलब क्या होता है? पर्वत होता है। बहुत लोग अचल अचला में ना कंफ्यूज हो गए, मुझे तो यही डर है। अचला जो है क्या होता है? ये पृथ्वी का पर्यायवाची है, तो सही उत्तर तो यही है। बाकी जो है उदधि और उदधि मतलब जो है सागर और अंबर जो है आकाश, ये आप जानते ही हैं। अगला है वर्तनी की शुद्धि, तो अनुग्रहित ये बिल्कुल सही लिखा हुआ है, बुक में भी हमने इसको इसीलिए हाईलाइट करके दिया है। तो इस तरह से अगर देखें तो हिंदी का पेपर जो है जीएस की अपेक्षा बहुत ही आसान आया था। और जो लोग हमारे स्टूडेंट हैं, चाहे चैनल से पढ़ते हों चाहे बुक से पढ़ते हों, तो मैं ये मान के चलता हूं कि जो 55 प्लस का टारगेट हम लोग लेके चल रहे थे वो अचीव कर लिया सभी ने, और इसमें कोई दिक्कत नहीं होने वाली है। तो मित्रों अभी के लिए इतना ही। अभी आपके सामने जीएस का भी हल आ जाएगा कुछ देर में, तो अपना मिला लीजिए इसको, आयोग की आंसर की आएगी, उसके बाद हम लोग फिर जो है अगर आयोग की आंसर की और हमारे में कोई भिन्नता होती है तो उसके लिए जो है जो आपत्ति करने के लिए जो स्पष्ट साक्ष्य होता है वो साक्ष्य भी आपको हम देंगे, जिससे आप लोग आपत्ति कर सके। फिलहाल जो है अभी आप अपना स्कोर बता सकते हैं कि 60 में आपने जो है कितने सही किए हमारी आंसर की के अनुसार जो मैंने आपको बताया है। और आरओ मेंस के लिए जुड़ने के लिए तत्काल आप जुड़ के तैयारी शुरू कर दीजिए। तो अभी के लिए इतना ही, नमस्कार, धन्यवाद।